हेलो एवरीवन, जय सिया राम। तो कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बढ़िया होंगे, मस्त होंगे और अपनी पढ़ाई कंटिन्यू कर रहे होंगे। और अगर आप सब अपनी पढ़ाई कंटिन्यू कर रहे हैं तो हम फिर से आ गए हैं आपके साथ एक और नई क्लास के साथ। चलिए देखते हैं आज की क्लास में क्या मजेदार होने वाला है, क्या चीजें हम पढ़ने वाले हैं और क्या हम सीखने वाले हैं। तो आज के टॉपिक का नाम Logarithmic Differentiation, कि आखिर कैसे हम लॉग के आ, को अप्लाई करके, Logarithmic Differentiation का मतलब है कि कैसे हम किसी भी लॉग को अप्लाई करके उसको डिफरेंशिएट, किसी फंक्शन को डिफरेंशिएट कर सकते हैं। अब वो फंक्शन किसी भी टाइप का दिया हो सकता है, लेकिन आज जो हम पढ़ने वाले हैं ना वो Logarithmic Differentiation है। चलो टॉपिक तो हमें समझ आया, लेकिन Logarithmic Differentiation हम क्यों पढ़ रहे हैं, क्या वजह है पढ़ने की, क्या रीजन है? तो एक्चुअल में यहां रीजन ये है कि लॉग ना एक ऐसी, लॉग ना कुछ प्रॉपर्टीज के साथ आता है। लॉग के अंदर ऐसी ऐसी प्रॉपर्टीज हैं कि वो किसी भी कॉम्प्लेक्स फंक्शन को इजी सिंपलर फॉर्म में कन्वर्ट कर सकता है। यानी लॉग के अंदर बहुत different type types of abilities हैं कि वो क्या काम करता है कि जब भी लॉग को अप्लाई किया जाएगा, जब भी लॉग को अप्लाई किया जाएगा तो वो क्या करता है कि वो जितने भी फंक्शंस हैं उनको सिंपलर फॉर्म में कन्वर्ट कर लेता है। और सिंपलर फॉर्म में अगर कन्वर्ट कर देता है तो हमारे लिए उसे डिफरेंशिएट करना भी आसान हो जाता है। तो इसीलिए आज हम शुरू करेंगे Logarithmic Differentiation कि कैसे लॉग के थ्रू हम किसी भी क्वेश्चन को इजी सिंपल फॉर्म में कर सकते हैं। ठीक है, चलो जी, चलो जी, आज की क्लास किसके ऊपर होने वाली है? Logarithmic Differentiation, यानी लॉग लगाकर हम कैसे फंक्शंस को डिफरेंशिएट कर सकते हैं। अब ये हमारी सबसे ज्यादा मदद करता है। देखो हमें पता है दो फंक्शन मल्टीप्लाई में आ गए, अगर हमारे पास दो फंक्शन किसमें आ जाए, मल्टीप्लाई में, आप सबको पता है कोई दिक्कत नहीं है। अगर दो फंक्शन सपोज बाई चांस से मल्टीप्लाई में आ गए हैं तो हम उनमें प्रोडक्ट रूल लगा लेते हैं।
सॉरी, तो दो फंक्शन अगर मल्टीप्लाई में आ जाते हैं तो हम क्या लगा लेते हैं, प्रोडक्ट रूल। अब सोचो अगर दो से ज्यादा फंक्शंस हो मल्टीप्लाई में, फॉर एग्जांपल तीन फंक्शंस मल्टीप्लाई में हो, चार फंक्शंस मल्टीप्लाई में हो, पाँच फंक्शंस मल्टीप्लाई में हो, तब हम क्या करेंगे? इसी तरीके से दो फंक्शन आपस में डिवाइड में होते हैं तो हम क्या अप्लाई कर लेते हैं, डिवाइड रूल। अब सोचो दो से ज्यादा हो, तीन डिवाइड्स में हो, चार हो डिवाइड्स में, पाँच हो डिवाइड्स में, तब ऐसे कंडीशन में उनमें प्रॉपर्टी प्रोडक्ट रूल और डिवाइड रूल लगानी थोड़ी मुश्किल हो जाती है। तभी उसी को, ऐसे क्वेश्चंस को सिंपलर फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए हम किसका इस्तेमाल करते हैं, Logarithmic Differentiation का। तो ऐसी चीजों को सॉल्व करने के लिए, सिंपल इजी करने के लिए हम Logarithmic Differentiation इस्तेमाल करते हैं। तो आइए चलिए सीखते हैं कि कैसे हम इससे किसी भी चीज को आसान बना देते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे मैंने आपको अभी कहा कि अगर दो से ज्यादा फंक्शंस हो मल्टीप्लाई में, तो सपोज बाई चांस मैं एग्जांपल के तौर पे ये ले लेता हूं, ठीक है, क्या कि मैंने एग्जांपल के तौर पे लिया e की power x dot sin x dot cos x। मैंने एक क्वेश्चन लिया, फॉर एग्जांपल मैंने एक एग्जांपल लिया कि y इक्वल्स टू e की power x dot sin x dot cos x। अब यहां अगर देखा जाए तो यहां दो से ज्यादा फंक्शंस मल्टीप्लाई में है, यहां तीन फंक्शंस है और तीन फंक्शंस तीनों एक साथ किसमें दिए हुए हैं, मल्टीप्लाई में। तो ऐसे क्वेश्चंस को सिंपल इजी बनाने के लिए, इजी तरीके से सॉल्व करने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं लॉग। और उसे इस्तेमाल करने का क्या तरीका होता है, तरीका होता है पहली line taking log on both sides. हम अपनी तरफ से, हम खुद अपनी तरफ से दोनों तरफ क्या ले लेते हैं, लॉग। कोई दे ना दे, हमने अपनी तरफ से दोनों फंक्शंस की साइड्स पर क्या ले लिया, लॉग ले लिया। अगर दोनों फंक्शन की साइड्स पर लॉग ले लिया तो ये लॉग y हुआ, इधर लॉग लिया तो ये लॉग e की power x dot sin x dot cos x। अब ना लॉग की बहुत भयंकर प्रॉपर्टीज होती हैं और उन भयंकर प्रॉपर्टीज में से एक प्रॉपर्टी होती है कि अगर लॉग का जो फंक्शन है वो बहुत ज्यादा मल्टीप्लाई में है, यानी लॉग ऐसे लॉग के अंदर सारी वैल्यू मल्टीप्लाई में है, तो लॉग उन्हें कन्वर्ट करके सबको प्लस में कर देता है। यानी लॉग के अंदर जितनी भी वैल्यू मल्टीप्लाई में है वो सबको क्या किस में कर देता है, प्लस में कर देता है। तो अगर सबको प्लस में कर देता है तो वो कुछ इस तरीके से कर देता है, लॉग ई एक्स अलग, लॉग साइन एक्स अलग और प्लस में लॉग कॉस एक्स अलग। यानी उसके पास एक भयंकर प्रॉपर्टी है कि वो सबको अलग अलग बांट देता है।
ठीक है, सबको अलग अलग कर देता है। अब सब अलग अलग हो गए तो यहाँ प्रोडक्ट रूल लगाने का कोई सीन ही नहीं बचा, और सीन नहीं बचा तो हम इजीली अब इसे डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। तो जैसे इजीली डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं तो लॉग का Differentiation लॉग वाई में लॉग का हो गया वन अपॉन वाई, फिर हम आगे बढ़े वाई का dy by dx. Log log का होती है कि जो भी मेरा एंगल है वो वन के अपॉन में हो जाएगा, फिर e की पावर x का करेंगे तो e की पावर x ही बचेगा, कट जाएंगे तो लॉग का करेंगे तो sin x अपॉन में आ जाएगा, sin x का करेंगे तो cos x, लॉग का करेंगे तो वन अपॉन कॉस एक्स हो जाएगा, cos x का करेंगे तो माइनस के sin x। इस तरीके से इजीली फिर उसको डिफ्रेंशिएट किया जा सकता है। अब जो y डिवाइड में है वो उधर मल्टीप्लाई में चला जाएगा और डिवाइड वाली वैल्यू मल्टीप्लाई में जाते ही हमें क्या मिल जाएगा, dy by dx। यानी लॉग क्या करता है, ऐसे बड़े बड़े फंक्शंस को सिंपलर फॉर्म में कन्वर्ट कर देता है ताकि हम उन्हें इजीली डिफ्रेंशिएट कर लें। इसी तरीके से चलिए कुछ क्वेश्चंस ले लेते हैं। चलो एक्सरसाइज 5.3 के कुछ क्वेश्चंस उठा के, 5.5 के, सॉरी माफ कीजिएगा, एक्सरसाइज 5.5 देख लेते हैं। उसमें इस तरीके के काफी सारे क्वेश्चंस दिए हुए हैं, तो जरा उनको देख लेते हैं कि कैसे उन्हें सॉल्व किया जा सकता है, कैसे कैसे हम उन्हें डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। अब इस Logarithmic Differentiation में देखो बहुत बातें हैं सीखने के लिए, अभी धीरे धीरे सारी सीखेंगे। फिलहाल हम जो सीख रहे हैं कि कैसे मल्टीप्लाई और डिवाइड में बहुत सारे अगर फंक्शंस आ जाएं तो उनको डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, फिलहाल हम ये सीख रहे हैं। देखिए अब एक्सरसाइज 5.5 में अगर आप क्वेश्चन नंबर 1 देखें तो question number 1 cos x dot cos 2x dot cos 3x, यहां तीन फंक्शंस आपस में मल्टीप्लाई में है, तीन फंक्शन आपस में मल्टीप्लाई में है, cos x dot cos 2x dot cos 3x। मैंने आपसे कहा भी दो से ज्यादा फंक्शंस अगर आपके आ जाते हैं, ठीक है, मल्टीप्लाई में आ जाओ चाहे डिवाइड में आ जाओ, अगर आ जाते हैं तो आप क्या करेंगे, taking log on both sides, आप दोनों तरफ अपनी तरफ से क्या लेंगे, लॉग। आप दोनों साइड पर अपनी तरफ से क्या लेंगे, लॉग। तो दोनों तरफ लॉग लेने के उससे होगा क्या कि ये लॉग y हो जाएगा, ये हो जाएगा log cos x cos 2x और cos 3x। दोनों तरफ लॉग लगा लिया हमने, लेफ्ट साइड पे भी और राइट साइड पे भी दोनों तरफ क्या अप्लाई कर लिया, लॉग। अब लॉग क्या करता है, अभी अभी मैंने बताया कि जितने भी मल्टीप्लाई में होते हैं उन सबको किस में कर देता है, प्लस में। तो ये लॉग cos x हो जाएगा, plus log cos two x हो जाएगा plus log cos three x, और इधर क्या हो गया है log y। अब हम इसे डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। अगर सारे फंक्शंस अलग अलग हो गए हैं, ठीक है, सारे टूट गए हैं, मल्टीप्लाई में नहीं रहे, अब हम इन्हें इजीली डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। तो डिफ्रेंशिएट कैसे करेंगे? लॉग, लॉग कहता है जी भैया जो भी मेरा एंगल है उसे वन के कहां भेज दो, अपॉन में, तो लॉग y का वन अपॉन y। फिर y का करेंगे dy by dx, log का करेंगे तो cos x अपॉन में आ जाएगा, cos x का करेंगे तो माइनस का sin x हो जाएगा, ठीक है, x का तो वन ही होता है। लॉग का करेंगे तो अपॉन में cos 2x हो जाएगा, cos 2x का करेंगे तो माइनस साइन 2x हो जाएगा, और फिर 2x का करेंगे तो 2x का क्या बचेगा, 2। वहां हमने x का इसलिए नहीं किया क्योंकि 1 हो रहा था, यहां किया जाएगा क्योंकि 2x पे क्या बचेगा, 2 बचेगा। उसी तरीके से लॉग का करेंगे तो 1 अपॉन cos 3x, log का करेंगे तो 1 अपॉन cos 3x, और फिर cos का करेंगे तो माइनस के sin 3x, और फिर cos के बाद 3x का करेंगे तो 3। Y डिवाइड से उधर किसमें चला जाएगा, मल्टीप्लाई में चला जाएगा, तो इसे कुछ इस तरीके से लिखा जाता है dy by dx y sine upon cos tan x हो जाएगा, ये 2 sin 2x cos 2x tan 2x हो गया, ये 3 tan 3x। आप ज्यादा से ज्यादा क्या कर सकते हैं, आप ज्यादा से ज्यादा यहाँ y की वैल्यू पुट कर सकते हैं, और y की वैल्यू पुट करते ही आपका क्या तैयार हो जाएगा, आंसर। तो मतलब इस तरीके से आप उन्हें सिंपल सिंपल फॉर्म में कन्वर्ट करके इजीली डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। इसलिए हम Logarithmic Differentiation इस्तेमाल करते हैं ताकि वो हमारे लिए काम को क्या कर दे, आसान कर दे, हमारे लिए उस काम को बेहतरीन तरीके से कर दे। चलो जी, इतनी बातें ठीक है, तो जरा देखते हैं question number two. Question number two देखते हैं जरा उसमें क्या दिया हुआ है। 5.5 में अगर आप क्वेश्चन नंबर 2 देखें तो यहां भी देखो कितने सारे फंक्शंस हैं, 1 2 3 4 5, कुछ मल्टीप्लाई में कुछ डिवाइड में। तो मैंने आपको बताया जब भी इतने ज्यादा फंक्शंस होंगे, जब इतने ज्यादा फंक्शंस आपके आ रहे हैं, तो आपके लिए सबसे बेहतरीन तरीका क्या रहेगा कि आप उसमें क्या अप्लाई कर लें, लॉग। अगर आप उसमें लॉग अप्लाई कर लेंगे आप उसे इजीली सॉल्व कर सकते हैं। तो जैसे under root x minus one x minus two upon x minus three x minus four और x माइनस फाइव। इस तरीके से दिया जाए तो अब यहाँ पे भी बहुत ज्यादा फंक्शंस है, तो बहुत ज्यादा फंक्शंस होने की वजह से हम इसमें क्या अप्लाई कर लेते हैं, लॉग। तो यहां लिख लेते हैं taking log on both sides. हमने दोनों साइड्स पर क्या ले लिया, लॉग। अगर हमने दोनों साइड्स पर लॉग ले लिया तो लॉग लेने के बाद आप जल्दी से बताएं, लॉग लेने के बाद आप जल्दी से बताएं कि कैसे किया जाएगा। ठीक है, तो यहां हो गया log y, log under root को हटा के मैंने पावर वन बाई टू कर ली। आप जानते हो अंडर रूट को हटाकर क्या लिखा जा सकता है, power one by two. Under root को हटा के क्या कर दी, पावर वन बाई टू। अब लॉग की प्रॉपर्टी होती है कि जो उसका फंक्शन है और उस फंक्शन की कोई पावर है तो पावर कहां जाती है, बाहर। तो लॉग की प्रॉपर्टी होती है कि कोई फंक्शन है और उसका कोई पावर है तो पावर कहां जाती है, बाहर। तो पावर को बाहर निकाला, पावर बाहर निकाल दी। अगर पावर बाहर निकाली तो देखा ये सारे फंक्शंस किसमें आपस में, मल्टीप्लाई डिवाइड में। अब लॉग करता है कि मल्टीप्लाई वालों को तो प्लस में और डिवाइड वालों को माइनस में। तो लॉग जब अपनी यहाँ पे इस प्रॉपर्टी को अप्लाई करेगा कि मल्टीप्लाई वाले सारे प्लस में हो जाए और डिवाइड वाले सारे माइनस में, तो क्वेश्चन कुछ इस तरीके से हो जाएगा, log y one by two log x minus one plus log x minus two minus log x minus three minus log x minus four minus log x minus five. होगा क्या, जो जो ऊपर थे मल्टीप्लाई वाले वो सारे प्लस में हो जाएंगे और बाकी सारे माइनस में। अब कोई दिक्कत नहीं, आप दोनों तरफ Differentiation कर सकते हैं। अगर आप दोनों तरफ Differentiation करते हैं तो होगा क्या, लॉग y का वन अपॉन वाई, वाई का dy by dx, one by two constant है, log x minus one का one upon x minus one, log x minus two का one upon x minus two, log x minus three का one upon x minus three, log x minus four का one upon x minus four, log x minus five का one upon x minus five. Y multiply से इधर डिवाइड, डिवाइड से इधर मल्टीप्लाई में आ जाएगा, तो dy by D x की वैल्यू हो जाएगी y upon two.
one upon x minus one, one upon x minus two, one upon x minus three, one upon x minus four, one upon x minus five. इस तरीके की क्या हो जाएगी वैल्यू। इस तरीके से आप किसी भी Differentiation को कंप्लीट कर सकते हैं। I hope आपको ये क्वेश्चन भी समझ आया होगा। अब इसमें ज्यादा से ज्यादा आप y की वैल्यू पुट कर सकते हैं और y की वैल्यू स्टार्टिंग में ही दी हुई थी कि y की वैल्यू क्या है ये, तो ये y की वैल्यू और ज्यादा से ज्यादा आप पुट कर सकते हैं, इससे ज्यादा इस क्वेश्चन में नहीं है, तो आप इससे ज्यादा इस क्वेश्चन को नहीं कर सकते, आप इतना क्वेश्चन में कर सकते हैं। अब इजी है, सिंपल है, चलो इजी और सिंपल है तो जरा एक क्वेश्चन और देख लेते हैं। और इसी टाइप का एक्सरसाइज में एक क्वेश्चन और दिया हुआ है, क्वेश्चन नंबर 5, उसे भी देख लेते हैं जरा। क्वेश्चन नंबर 5 में क्या कह रहा है हमसे, ठीक है, क्या हमसे कहने की कोशिश कर रहा है। X प्लस थ्री का स्क्वायर, x प्लस फोर की पावर थ्री, x प्लस फाइव की पावर फोर। ये रहा पांचवा क्वेश्चन, इसे उठा लेते हैं। X प्लस थ्री का स्क्वायर, x प्लस फोर की पावर थ्री, x प्लस फाइव की पावर। अगर इस क्वेश्चन को देखा जाए ध्यान से तो इसमें भी दो से ज्यादा फंक्शंस आपस में मल्टीप्लाई में दे रखे हैं, तो अगर इसमें भी आपके दो से ज्यादा फंक्शंस अगर मल्टीप्लाई में दे रखे हैं तो आप क्या कर सकते हैं, आप क्वेश्चन में क्या अप्लाई कर सकते हैं, लॉग। क्या अप्लाई कर सकते हैं, लॉग। तो आप कह सकते हैं taking log on both sides. अगर आप दोनों तरफ लॉग लेंगे तो जो ये माइन, जो मल्टीप्लाई में ये सारे प्लस में हो जाएंगे, x प्लस थ्री का whole square plus log x plus four की whole cube plus log x plus five की होल पावर फोर। अभी अभी मैंने एक और प्रॉपर्टी बताई थी कि अगर लॉग का कोई फंक्शन है और उस फंक्शन की कोई पावर है, उस फंक्शन की क्या है, कोई पावर, तो सबकी पावर्स कहाँ जाती हैं, बाहर। इनमें जितने में भी पावर दी हुई है सब में, इन सब की पावर्स बाहर आ जाएंगी। ये लॉग की प्रॉपर्टी होती है कि वो अपनी पावर को बाहर निकाल लेता है। अब आप इसे इजीली डिफरेंशिएट कर सकते हैं। अब हमने इसे मैक्सिमम से मैक्सिमम सिंप्लीफाई कर लिया और मैक्सिमम सिंप्लीफाई करके इसे इजीली डिफरेंशिएट किया जा सकता है। तो चलिए भाई खिलाड़ियों कर दो डिफरेंशिएट। लॉग y का वन अपॉन वाई, y का dy by dx, जल्दी मुझसे पहले हो जाना चाहिए ये टू। देखे जरा कौन पहले करेगा। लॉग का one upon x plus three, three as it is, log का one upon x plus four, four as it is, log.
Log x plus five का one upon x plus five, और ये जो x प्लस फाइव है इन सब के x प्लस फोर के अगर आप करके देखोगे तो क्या मिलेंगे, वन। अब y डिवाइड से उधर किसमें चला जाएगा, मल्टीप्लाई में, two upon x plus three, three upon x plus four, four upon x plus five. Maximum से मैक्सिमम आप यहाँ पे y की वैल्यू पुट कर सकते हैं और y की वैल्यू पुट करके यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर। यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर। आई होप आपको इतनी चीजें समझ आई होंगी। अगर ये चीजें आपको समझ आई हैं तो मैं आपको क्यूआर कोड शेयर कर रहा हूं, ठीक है। तो आज हमने क्या पढ़ा, आज हमने पढ़ा कैसे हम अगर कोई दो से ज्यादा फंक्शंस मल्टीप्लाई और डिवाइड में एक साथ आ जाते हैं बहुत ज्यादा, तब हम उन्हें कैसे डिफरेंशिएट कर सकते हैं। तो हम उन्हें डिफरेंशिएट कर सकते हैं किसके माध्यम से, लॉग के माध्यम से। अब ये मैंने आपको बताई रखा है, ये स्कैनर है, ये आपको जो हमने आज पढ़ाया है ये सारे के सारे नोट्स आपको एज इट इज मिल जाएंगे। आप गूगल पे स्कैन का ऑप्शन आता है, उससे आप इसे स्कैन कर सकते हैं। आई होप इतना हो गया होगा। तो आई होप आपको आज की क्लास की चीजें समझ आई होंगी। आज की क्लास में इतना ही रखते हैं, हम फिर मिलेंगे आपसे एक और नई क्लास में, अपनी अगली क्लास में, अगली क्लास के साथ। तब तक के लिए आप पढ़ते रहिएगा और अच्छे से पढ़ते रहिएगा, सपोर्ट करते रहिएगा। जय श्री राम।